जय मसीह की गुड मॉर्निंग। आज सुबह प्रभु का वचन हमारे लिए पहला शमूएल अध्याय तीस आयत छ First Samuel chapter thirty verse six आपके लिए पढ़ना चाहती हूँ। और दाऊद बड़े संकट में था क्योंकि लोग अपने बेटे बेटियों के कारण बहुत शोकित होकर उस पर पथराव करने की चर्चा कर रहे थे। परंतु दाऊद ने अपने परमेश्वर यहोवा को स्मरण करके हियाव बांधा। इस आयत का पहला लाइन में इस प्रकार लिखा है, दाऊद बड़े संकट में पड़ा। दाऊद कौन से संकट में है? जब दाऊद और दाऊद के साथ के लोग सिकलग पहुँचे, तब उनको पता चला कि अमालेकियों ने आकर उनके स्त्रियों को, बेटे बेटियों को बंदी बनाकर ले गए हैं। और इसलिए दाऊद और दाऊद के साथ के लोग बहुत शोकित है। और इतना ही नहीं, दाऊद के जीवन में एक और बड़ा संकट, और वो ये है कि दाऊद के साथ के लोग दाऊद के खिलाफ हो गए। वो लोग चर्चा करें कि हम दाऊद पर पथराव करेंगे, दाऊद को खत्म कर देंगे। मेरे प्रियो, यहाँ पर दाऊद बहुत अकेला पड़ गया है। एक तो संकट है और दूसरी बात, साथ देने के लिए भी कोई नहीं है। ऐसे समय पर दाऊद क्या करता है? उसी आयत का लास्ट लाइन में हम पढ़ सकते हैं, दाऊद ने अपने परमेश्वर यहोवा को स्मरण करके हियाव बांधा। दाऊद सबसे पहले परमेश्वर को स्मरण करता है। दूसरी बात, स्मरण करते करते अपनी आत्मा में वो हियाव बांधता है। हियाव बांधना मतलब इंग्लिश में लिखा है he found strength in the Lord वो प्रभु में बल पाया। और दाऊद तीसरा एक और बात को करता है, वो है आठवीं आयत में। दाऊद ने यहोवा से पूछा, क्या मैं इस दल का पीछा करूँ? क्या उसको जा पकड़ूँगा? दाऊद प्रभु से गाइडेंस को माँगता है। मेरे प्रियो, दाऊद ने कौन कौन सी तीन बातों को किया? संकट के समय सबसे पहले दाऊद प्रभु को स्मरण करता है, दूसरी बात प्रभु में बल पाता है, और तीसरी बात प्रभु से गाइडेंस को माँगता है। मेरे प्रियो, हमारे जीवन में भी हम में से कुछ लोग ऐसे होंगे जो आज संकट में हैं, मुसीबत में हैं, आप कुछ नुकसान को भोगत रहे होंगे, आपने कुछ गलत डिसीजंस बना लिया होगा और उसके वजह से आज आप दुख उठा रहे हैं। आपकी परेशानी कुछ भी क्यों ना हो, आज दाऊद ने जो किया वही हम करेंगे। सबसे पहले दाऊद प्रभु को स्मरण करता है। दाऊद ने परमेश्वर के बारे में क्या स्मरण किया होगा? मैं ऐसा समझती हूँ, दाऊद को याद आया होगा। दाऊद स्मरण कर रहा है कि कैसे मैं चरवाहा था, प्रभु मेरे साथ रहता था, प्रभु के मदद के साथ मैंने शेर को मारा, मैंने भालू को गिरा दिया, मैंने मार डाला।
प्रभु के अनुग्रह के साथ, प्रभु के सामर्थ्य के साथ कैसे मैंने गोलियत को खत्म कर दिया। प्रभु ने मुझ पर अभिषेक किया है, मैं इज़राइल का अगला राजा बनने जा रहा हूँ। दाऊद को याद आ रहा है कि कैसे परमेश्वर ने दाऊद को अद्भुत तरीके से सुरक्षा दिया, कैसे शाऊल के हाथ से बार बार प्रभु ने उसको बचाया। ये सारी बातें स्मरण करते समय दाऊद के जीवन में वो बल पाता है, प्रभु में बल पाता है। और दाऊद क्या करता है? प्रभु के सामने जाकर प्रभु से पूछता है, प्रभु अब मैं क्या करूँ? मैं क्या उन लोगों का पीछा करूँ? मैं क्या उनको पकड़ पाऊँगा? प्रभु से मार्गदर्शन को लेता है। मेरे प्रियो, हम भी हमारे जीवन में जब हम संकट में हैं, प्रभु को स्मरण करें, प्रभु के अद्भुत कार्यों को, उन बातों को याद करें कैसे आप पाप में डूबे हुए थे, श्राप में, शैतानी ताकतों के अधीन होकर आप जी रहे थे और प्रभु ने कैसे आपको छुड़ाया, कैसे आपको एक नया जीवन दिया, आप प्रभु में कैसे एक नई सृष्टि बन गए, उन सारी बातों को आप याद कीजिए। प्रभु की करुणा, प्रभु की दया, प्रभु की विश्वास योग्यता, इन बातों को आप स्मरण करोगे तो आप नया बल को पाओगे। और जब आप नया बल को प्राप्त करेंगे, प्रभु के सामने पूछिए, प्रभु मुझे अगला कौन सा कदम उठाना है। मेरे प्रियो, दुख के समय पर दाऊद बैठकर रोता नहीं है, दाऊद डिप्रेशन में चला नहीं जाता, दाऊद दुखी होकर बैठता नहीं है, लेकिन दाऊद को मालूम है कि प्रभु मेरे लिए रास्ता खोलेगा। और दाऊद ने जो किया वही हमें भी करना है। दाऊद के जीवन में हम आगे देख सकते हैं, प्रभु दाऊद से कहता है, जा अमालेकियों को पीछा कर। और वहाँ पर हम देख सकते हैं उसकी अठारहवीं आयत में दाऊद पीछा करता है और जो कुछ अमालेकी ले गए थे वो सब दाऊद ने छुड़ाया और दाऊद ने अपने दोनों स्त्रियों को भी छुड़ा लिया। दाऊद और दाऊद के साथ के कुछ लोग अमालेकियों का पीछा करते हैं, उनसे लड़ते हैं और उनके पास जो कुछ था वो सब कुछ लेकर आते हैं। मतलब दाऊद ने जितना खोया उतना नहीं, उससे भी बढ़कर उसको वापस लेकर आने के लिए उसके पास लूट का माल मिलता है। क्योंकि हम उसकी सोलहवीं आयत में पढ़ सकते हैं कि अमालेकियों ने फलिस्ती के देश और यहूदा के देश से भी चीजों को, बहुमूल्य वस्तुओं को लेकर गए थे। तो सिकलग में से उनका नष्ट हुआ परिवार उनको मिला और साथ में दूसरे देशों का लूट भी उनके हाथ में आ गया। मेरे प्रियो, जब दाऊद प्रभु का गाइडेंस को माँगता है, प्रभु में बल पाता है, तब परमेश्वर दाऊद के लिए अद्भुत कामों को करता है। दाऊद ने जो खोया उसको मिला, इतना ही नहीं, और भी एक्स्ट्रा मिला। और दाऊद क्या करता है, हम 26वीं आयत में पढ़ सकते हैं, सिकलग में पहुंचकर दाऊद ने यहूदी पुरनियों के पास जो कुछ उसके मित्र थे लूट के माल में से कुछ कुछ भेजा और ये संदेश भेजा, यहोवा के शत्रुओं से ली हुई लूट में से तुम्हारे लिए ये भेंट है। देखिए, दाऊद जितना भी लूट कर आया उनमें से कुछ कुछ बातों को वो दूसरों को भी दे देता है।
प्रभु के सामने जब एक इंसान बैठता है, उसके नुकसान को प्रभु भर देता है। इतना ही नहीं, उसका जीवन इतना आशीषित कर देता है कि बाद में वो दूसरों के लिए एक आशीष बन जाता है। आयत 26 से लेकर 31 तक जब हम पढ़ते हैं, दाऊद बहुत सारे जगह के लोगों को मदद करता है। मेरे प्रियो, ये है प्रभु की विश्वास योग्यता। आज अगर हम दुख से जा रहे हैं, बीमारी से जा रहे हैं, फाइनेंशियल प्रॉब्लम, आर्थिक तंगी से होकर जा रहे हैं, आज प्रभु के सामने बैठिए, प्रभु की बातों को स्मरण कीजिए, प्रभु में बल पाइए और प्रभु से गाइडेंस को लीजिए, मार्गदर्शन को लीजिए और वही बातों को करे जो प्रभु आपसे कहता है। निश्चय प्रभु आपको उस संकट से निकालेगा। इतना ही नहीं, बाद में प्रभु आपके लिए और आपको दूसरों के लिए एक आशीष का कारण बना देगा। आइए हम लोग प्रार्थना करें। स्वर्गीय पिता, आज का वचन के लिए हम धन्यवाद करते हैं प्रभु जी। प्रभु, दुख के समय, संकट के समय हमें क्या करना है कर कर हम दाऊद के जीवन से सीखे प्रभु जी। परमेश्वर, ये वचन सुनने वाले हर एक भाई और बहन के लिए मैं प्रार्थना करती हूँ, अगर कोई दुख में है, संकट में है, नुकसान को झेल रहे हैं, प्रभु इन बातों को फॉलो करने के लिए आप एक अनुग्रह उनके जीवन पर देना प्रभु जी। हमारी आत्मिक जीवन में आगे बढ़ने के लिए आप हम पर कृपा करना प्रभु जी। वचन सुनने वाले हर एक जन आशीषित होने पाए। आपने हमारी प्रार्थना सुन लिया, इसलिए धन्यवाद। आदर और महिमा आपको देते हुए यीशु के नाम से हम मांगते हैं, आमेन। गॉड ब्लेस you all. जय मसीह की।